हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Suzlon एनर्जी के बारे में। दोस्तों, आप में ही बहुत से रिटेल निवेशक Suzlon एनर्जी के बारे में यह कहते हैं कि आज ये स्टॉक छः रुपये का है, लेकिन आने वाले समय में ये स्टॉक सौ रुपये के ऊपर चले जाएगा। अगर आप भी ऐसा सोचते हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर ज़रूर अंत तक देखिए। अगर हम इस स्टॉक की एक महीने के रिटर्न की बात करें तो एक महीने में इस स्टॉक ने लगभग साढ़े चार प्रतिशत माइनस में रिटर्न दिया है। छः महीने में इस स्टॉक ने लगभग डेढ़ प्रतिशत प्लस में रिटर्न दिया है। एक साल की बात करें तो एक एक साल में इस, इस स्टॉक ने लगभग दस प्रतिशत नेगेटिव में रिटर्न दिया है और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो इस स्टॉक ने लगभग 95 प्रतिशत माइनस में रिटर्न दिया है। अगर हम यहाँ पे निफ्टी सेंसेक्स की बात करें तो निफ्टी सेंसेक्स पिछले एक साल में हर कुछ दिनों में लगातार नया लाइफ टाइम हाई बनाते जा रहे हैं और जितने भी पेनी स्टॉक है, पेनी स्टॉक भी अब तक यहाँ पे लगभग डबल से ट्रिपल हो चुके हैं। कई स्टॉक तो यहाँ पे दस दस गुना बीस बीस गुना तक रिटर्न दिए हुए हैं सिर्फ एक साल के अंदर। अगर हम Suzlon एनर्जी की बात करें तो Suzlon एनर्जी ज्यों के त्यों वहीं भी फंसा हुआ है। अगर आप अपने स्क्रीन में चार्ट पैटर्न की देख रहे हैं तो यह स्टॉक 2008 से आप के इस चार्ट पैटर्न में देखिए, 2008 से 2012 के बीच में इस स्टॉक में थोड़ा सा हलचल देखने को मिला था, लेकिन 2012 के बाद इस स्टॉक की बात करें तो यह स्टॉक लगातार एक रेंज बाउंड में ट्रेड कर रहा है। फिर भी यहाँ पे रिटेल निवेशक यह सोचते हैं कि आने वाले समय में इस स्टॉक में बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलने की संभावना है। दोस्तों, अगर हम Suzlon एनर्जी की बात करें तो Suzlon एनर्जी में बहुत से इंटरनल दिक्कत था, आप तो पहले से ही पता है, मैंने इस पर कई वीडियो भी बनाया। खैर, ये सब बातें को जाने दीजिए। अगर हम अभी के मौजूदा समय में Suzlon एनर्जी की बात करें तो Suzlon एनर्जी अभी भी एक रेंज बाउंड में फंसा हुआ है। अगर हम Suzlon एनर्जी की बिजनेस की बात करें तो इसका बिजनेस कंसेप्ट तो प्रॉमिसिंग है, जैसे कि विंड एनर्जी में काम करती है। इसका बिजनेस से हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस कंपनी का मैनेजमेंट, इस कंपनी का इंटरनल इशू, जिस कारण यह कंपनी पिछले कुछ समय में एक रेंज बाउंड में फंसा हुआ है। दोस्तों, अगर हम Suzlon एनर्जी की बात करें तो इसके जो मैनेजमेंट है, इसके मैनेजमेंट में बहुत ही ज़्यादा इंटरनल इशू चल रही थी। साथ ही साथ ही, ही साथ इस कंपनी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा कर्ज था। हालांकि ये कंपनी अपना कर्ज को बहुत तेज़ी से कम कर रही है, लेकिन लेकिन अभी भी इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा कर्ज बचा हुआ है। अगर हम इसके पिछले कुछ क्वार्टर रिजल्ट्स की बात करें तो हमें क्वार्टर रिजल्ट्स भी प्रॉमिसिंग देखने को नहीं मिल रहे हैं। जैसे कि दिसंबर क्वार्टर में इसे 117 करोड़ का लॉस हुआ था, उसके बाद मार्च क्वार्टर में सत्तावन करोड़ का लॉस हुआ था और अभी जून वाले क्वार्टर में 22 करोड़ का लॉस हुआ था। तो ये कंपनी लगातार लॉस प्रोवाइड कर रही है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो 2019 में इस कंपनी को 1500 करोड़ का लॉस हुआ था, 2020 में 2600 करोड़ का लॉस हुआ था और 2021 में इस कंपनी को 104 करोड़ का लॉस हुआ था, लेकिन वो भी एक सौ, माफ़ कीजिएगा, 104 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। ये 104 करोड़ का प्रॉफिट भी एडजस्टेबल था। जैसे कि पिछले चार, पिछले साल 2021 के चार क्वार्टर में इसे एक क्वार्टर में 600 करोड़ का प्रॉफिट दर्शाया गया था, लेकिन उसमें भी एक्सेप्शनल आइटम था, उसके जो एसेट्स को बेच के वहाँ पे इसे एडजस्ट किया गया था। तो कुल मिला के ये कंपनी अभी भी लॉस मेकिंग कंपनी है। अगर इस कंपनी की हम मौजूदा डेप्ट की बात करें, उधारी की बात करें, तो अभी भी इस कंपनी के ऊपर 6000 करोड़ के ऊपर का कर्ज है। हालांकि इस कंपनी की मैनेजमेंट ने इसका कर्ज को बहुत तेज़ी से कम कर रहे हैं, लेकिन इस कंपनी के ऊपर अभी भी बर्डन है। हालांकि इस कंपनी में मुझे एक पॉजिटिव पॉजिटिव चीज़ ये भी लगता है कि इस कंपनी का जो मैनेजमेंट है, इस कंपनी का मैनेजमेंट बहुत हद तक चेंज हो चुका है। इस कंपनी के पास एक रोड मैप है, लेकिन अगर आप नया निवेश करने का सोच रहे हैं तो इस स्टॉक से अभी फ़िलहाल आप दूर ही रहे, क्योंकि ये कंपनी एक रेंज बाउंड में ही फंसता हुआ नज़र आ रहा है। अगर आपको इस कंपनी में निवेश करना ही है तो आपको एक लंबा नज़रिया रखना चाहिए, और मैं तो अभी आपको सजेस्ट करता हूँ कि इस कंपनी से फ़िलहाल तो दूर हो जाइए, क्योंकि अभी तक इस कंपनी का जो रिजल्ट्स है हमें पॉजिटिव में देखने को नहीं मिल रहा है। ये कंपनी को अभी भी लगातार लॉस ही लॉस हो रहा है। अगर हम इसके प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास अभी यहाँ पे सोलह प्रतिशत का स्टॉक है। पिछले पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में इस कंपनी ने लगातार आ, कुछ यहाँ पे अपना आ, परसेंटेज कम किए हुए हैं। अगर आप देखिए सितंबर क्वार्टर से दिसंबर में देखिए, दिसंबर से मार्च में देखिए, मार्च से जून में देखिए, यहाँ के जो प्रमोटर हैं लगातार अपना धीरे धीरे स्टेक यहाँ पे कम करते हुए नज़र आ रहे हैं। और जो 16 प्रतिशत स्टेक प्रमोटर के पास है उनमें से भी 85 प्रतिशत के आसपास इनका गिरवी रखा हुआ है। अगर हम रिटेल निवेशकों की बात करें तो रिटेल निवेशक इस टाइप की प्राइसिंग में हमेशा फंस जाते हैं। दोस्तों यह एक पेनी स्टॉक है, पेनी स्टॉक में बहुत ही ज़्यादा रिस्क रहता है। ये स्टॉक अभी छः रुपये का है, लोग इसलिए यहाँ पे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, क्योंकि आ, जो रिटेल निवेशक है उनका यह थिंकिंग रहता है कि ये स्टॉक अभी छः रुपये का चल रहा है, अगर कल छः के जगह बीस पच्चीस रुपये हो जाता है, सौ रुपये हो जाता है तो उन्हें अच्छा खासा मुनाफा होगा। लेकिन अगर आप निवेशक हैं तो इसके बिजनेस के बारे में सोचिए, इसके नंबर्स के बारे में सोचिए। जब इसके रिजल्ट्स ही अच्छे नहीं आ रहे हैं, इस कंपनी को लगातार लॉस हो रहा है, तो ये स्टॉक कैसे सौ रुपये का जाएगा। हाँ, ऑपरेटर इस स्टॉक को छः का बारह जरूर करेंगे, लेकिन उसके बाद हमें फिर से लोअर सर्किट भी देखने को मिलेगा। इसलिए अगर आप रिटेल निवेशक हैं तो इस स्टॉक से थोड़ा बच के ही रहिए। अगर आपको इस स्टॉक में निवेश करना ही है तो एक छोटा सा मात्रा निवेश कीजिए, जैसे कि सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये। ऐसे में कल के दिन इस स्टॉक के साथ कुछ हो भी जाता है तो आपको ज़्यादा आर्थिक नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा। अगर आप इस तरह के स्टॉक में फंसते हैं तो आपको ही नुकसान उठाना पड़ सकता है।